नमस्ते and welcome to daybydayclasses। आपका daybydayclasses में स्वागत है। एक बार हम फिर से एक नया मॉक टेस्ट करने वाले हैं, क्योंकि ये 20 नंबर की तैयारी है तो जितने ज़्यादा हम क्वेश्चंस कर पाए उतना हमारे लिए बेहतर है, क्योंकि जितना ज़्यादा वैरायटी रहेगी तो आपको आइडिया लगेगा कि पेपर में ही कैसे अटेम्प्ट आपको लेना है। हो सकता है कौन सा क्वेश्चन आ जाए। करेक्ट बात है सर। तो एक बार देखिए, और, अ, अगर आप चाहते हैं, और मैं भी यही चाहता हूं कि अगर आप अपने दोस्तों को ये सब्सक्राइब मतलब सब्सक्राइब कर लेंगे और अपने दोस्तों से कहेंगे कि वो सब्सक्राइब कर ले, या चाहेंगे वीडियो को शेयर कर देंगे उनके साथ, तो मुझे तो अच्छा लगेगा। I hope आपको भी अच्छा लगेगा। और आप अगर चाहें तो इसे भेज सकते हैं और वो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। ठीक है सर। तो देखिए अब मैं अगला सवाल शुरू करता हूं आपके लिए। देखिए अब फर्स्ट क्वेश्चन मैं, अ, यहाँ पे पढ़ रहा हूं, आप जरा मेरा साथ निभाइए। पहला क्वेश्चन सेक्शन ए की हम बात करेंगे सर सबसे पहले। तो सेक्शन ए में कहता है, एक बार देखिए तो जरा सवाल देखिए, कुछ डेटाबेस टाइप क्वेश्चन है। कहता है the total renewable water resources of India are estimated. कहता है हमारे पास कितना टोटल वाटर रिन्यूएबल रिसोर्स है, ठीक, ठीक है ना। वाटर रिन्यूएबल मतलब जिन, जिस वाटर को हम दोबारा रीयूज कर सकते हैं वो कितना होगा। तो वो यही कह रहा है कितना पर, मतलब कितने, अ, उम, किलोमीटर स्क्वायर में होगा। ठीक है। तो the total renewable water resource of India are estimated, कितना वाटर रिन्यूएबल पूछा हुआ है, तो कितना होगा सरकार, एक बार देख के बताइए। तो हमेशा याद रखिए अगर कभी डेटा टाइप क्वेश्चन आता है और आपको क्वेश्चन नहीं आता है तो निगाहों में देखिए, हमेशा आंसर आपका वहीं से निकलेगा जो आंसर्स आपस में बहुत सिमिलर हों, ये गेस होता है। ठीक है सर। तो याद रखिए जो आंसर्स आपस में बहुत सिमिलर होंगे आंसर उसी में से ही आएगा। तो देखो ये 90 कुछ करके दे रखा, ये तो नहीं होगा, ये गलत हो गया, इन्हीं तीनों में से ही आंसर है, हाँ या ना। अब देखिए and the correct answer will be, the correct answer will be 1897 square kilometre per annum. इतना जो हमारे पास वाटर है जिसे हम रीयूज कर सकते हैं। D will be the correct answer. ठीक है, अगला सवाल ये रहा आपके आंखों में। कहता है who write the book small is beautiful. अरे वाह सर, एक बुक राइटर का नाम बताइए जो ने, जिसने बुक लिखी है, this is called small is beautiful. तो बिग क्या होता है हमें नहीं पता। स्मॉल इज ब्यूटीफुल का राइटर कौन है सर? गांधी जी ना जी ना, हिटलर ना जी ना, जवाहरलाल नेहरू, हमसे ना हो पाएगा। द करेक्ट आंसर जो बचा वही करेक्ट आंसर है Schumacher. Schumacher is the name of a person who write a book, this is called small is beautiful. B will be the correct answer, small is beautiful. ठीक है सर, अगला सवाल, ये इकोनॉमिक्स के ऊपर बुक थी। अगला देखिए, arrange the following in a correct sequence. आपको इसे करेक्ट सीक्वेंस में अरेंज करना है। आप बताइए, ये देखिए फर्न-, blast furnace, transport raw material from the plant, और transport raw material from the plant, shaping metal, pig iron. Pig iron मतलब कोई वो पिग नहीं, ये आयरन की एक टाइप होती है।
ठीक है सर, जरा देखिए इसे, आप बताइए, अगर कभी भी आप कोई भी फैक्ट्री लगाएँगे तो सबसे पहले करोगे क्या? सबसे पहले अपनी फैक्ट्री में माल आना चाहिए, तभी तो कोई सामान बनेगा ना। तो सबसे पहले हम माल लेके आएँगे, वो मेरा पहला स्टेप होगा। तो फर्स्ट स्टेप विल बी, क्या करेंगे हम सरकार, जरा पहला स्टेप बोलिए तो जरा। पहला स्टेप, सबसे पहले आप अपने transport the raw material from the plant, तो हम प्लांट में रॉ मटेरियल का जुगाड़ करेंगे, यही सबसे पहला स्टेप होगा, हाँ या ना। तो देखिए सेकंड कहाँ पे, देखिए यहाँ पे पहला है गलत, सेकंड पहला है गलत, थर्ड है गलत, B will be the correct option, हाँ या ना। देख मेरे भाई, मेरे पास इतना दिमाग नहीं है कि मैं ये सब सोचूं, हल्का सा दिमाग, कॉमन सेंस सोच, कहीं पे भी कुछ भी करना होगा। अगर आप फर्नेस जलाना चाहते हो तो फर्नेस तभी चलाओगे ना जब आपके पास रॉ मटेरियल होगा जिसको जलाना है, पिघलाना है। तो रॉ मटेरियल ही नहीं होगा तो करोगे क्या? ठीक है सरकार, तो आपका correct sequence will be transport of raw material from the plant is will be the first, यही फर्स्ट होगा। तो मैंने ये फर्स्ट देखा तो उस पर टिक कर दिया, ज्यादा दिमाग है नहीं, ना ही मैं लगाता हूँ, हाँ या ना। अगला सवाल कहता है, आप आगे जरा पिछले सवाल में आप चाहो तो देख लो, इससे कोई दिक्कत की बात थोड़ी ना है, ठीक है। अब बा-, उम, अब आपको तो पता ही है, शेपिंग, अ, शेपिंग मटेरियल सबसे लास्ट में होता है ना, शेपिंग मेटल को जो शेप देंगे वो सबसे लास्ट में देंगे, ये सब उसी का ही पार्ट है। थोड़ा कॉमन सेंस लगाएँगे, you will got the point. अगला सवाल देखिए, कहता है अरेंज द फॉलोइंग इन अ कर-, फिर करंट सीक्वेंस में आ गया है। अगर आपको कभी भी करेक्ट सीक्वेंस में अरेंज करना है ना, तो हमेशा देखिए पहली लाइन क्या हो सकती है, पहले पढ़िए, रिवॉल्ट अगेंस्ट इकोनॉमिक हार्डशिप, मतलब कुछ, अ, कोई चीज हुई होगी उसके बाद आप देखो रिवॉल्ट ऑफ तभी करोगे जब कोई चीज हुई हो उसके खिलाफ करोगे, तो ये तो पहला नहीं हो सकता भाई साहब। नेपोलियन इन्वेड इटली, अच्छा उसने पहले इन्वेड कर दिया। Slav nationalism gather force in the Habsburg, Habsburg and the Ottoman Empire Greek struggle into the independence begin. Okay, देखो इंडिपेंडेंस बिगिन उगिन तभी होगी जब किसी ने उनके ऊपर रूल किया होगा। तो सबसे पहले जो करेक्ट पहला जो होता है मेरे हिसाब से ये आएगा नेपोलियन इन्वेड। जब नेपोलियन इन्वेड करेगा इटली के ऊपर, उसके बाद रिवॉल्ट होगा, फिर ये सारी चीजें घटनाएँ होंगी। तो सबसे पहले सेकंड ऑप्शन सबसे पहले कौन सा आ रहा है, सेकंड, तो ये रहा सेकंड, बात बाकी खत्म। देखिए सरकार, नेपोलियन ने इन्वेड किया होगा ना, उसके बाद रिवॉल्ट शुरू हुआ होगा, ये उसके बाद इंडिपेंडेंस की मांग शुरू हुई होगी, इसीलिए ये भी बाद में आएगा, ये भी बाद में आएगा। सबसे पहले यही आएगा कि इन्वेड जब नेपोलियन ने किया उसके बाद ये सारी घटनाएँ देख नहीं रहे हो। इन इसमें कहता है अगेंस्ट होना, रिवॉल्ट करना, इसमें स्ट्रगल के लिए, इंडिपेंडेंस के लिए स्ट्रगल करना, ये सारी बातें इसमें लिखी हुई है। तो सबसे पहले यही था, नेपोलियन ने इटली पे इन्वेड कर दिया था फर्स्ट, तो फर्स्ट के यही देखा मुझे, सेकंड पे फर्स्ट था, तो यही मेरा ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है सर, आपको भी यही हल्के दिमाग से ऐसे सोचना है, ज्यादा डीप नहीं जाना उधर कि पता नहीं कहाँ पहुँच गया ना जी ना sir. The credit helps to meet, कहता है जो क्रेडिट होता है वो किस चीज को हेल्प करता है।
हाउस होल्ड नीड्स के लिए सर, हाउस होल्ड नीड्स के लिए क्रेडिट नहीं लेते। Working capital needs of production. अगला कहता है डे बाय डे, अरे डे बाय डे एक्सपेंस के लिए क्रेडिट नहीं लेते, बोरोवर्स एंड लेंडर्स के क्रेडिट नहीं होता, हमेशा जो क्रेडिट लिया जाता है working capital needs of production, ठीक है सरकार, जो क्रेडिट लिया जाता है ना वो working capital needs of production के लिए लिए जाता है क्रेडिट। मान लीजिए कोई एक छोटी सी कंपनी है, उसने कुछ, उसे कहीं से ऑर्डर मिल गया है कि भाई हमें 10 लाख बोतल बना के दे दो, तो अगर वो 10 लाख बोतल बना के देगी तो पहले ही जो कंपनी बोलेगी कि तुम मुझे 10 लाख बोतल बना के दो, वो पैसे नहीं देती है, कहेगी कि तुम पहले माल डिलीवर करो, उसके 1-2 महीने बाद हम तुम्हें पैसा देंगे, हाँ या ना। तो इसीलिए अब जो छोटी सी कंपनी को ऑर्डर मिला है कि 10 लाख बोतलें बना के दो, वो से रॉ मटेरियल खरीदना पड़ेगा, बिजली पानी खर्च करना पड़ेगा, अपने लोगों को वेतन भी देना पड़ेगा, तो वो कहाँ से देगी? वो कहीं ना कहीं से फिर क्रेडिट ले लेती है। इसी चीज को हम लोग बोलते हैं क्रेडिट। तो working capital needs help of production, ठीक है सरकार, वो हेल्प ऑफ प्रोडक्शन में मदद करती। कौन, याद रख ले, क्रेडिट। क्रेडिट किसकी करती? Working capital needs of production, ठीक है। देखो जो भी प्रोडक्शन के लिए नीड होती है ना उसमें हमारी मदद करती है ये, समझे ना। तो जो छोटी सी कंपनी रही होगी उस छोटी कंपनी जब क्रेडिट कहीं से ले लेगी तो अपना प्रोडक्ट माल बन तैयार करके बड़ी कंपनी को दे देगी, और फिर 2-3 महीने बाद वो बड़ी कंपनी जब उसे पैसा देगी तो इसने जिससे क्रेडिट लिया है उसको पैसा दे देगा। This is called the working capital needs of production, ठीक है सर, ये याद रख लीजिए। अगला कहता है consider the following statement and identify the incorrect one. आपको इनकरेक्ट इसमें से बताना है क्या। पहला है मेनी पॉलिटिकल पार्टी में put candidate from the same caste. हाँ ये बात तो सही है कि ढेर सारी पॉलिटिकल पार्टीज क्या करते हैं, वो सेम कास्ट का कैंडिडेट ला देती मार्केट में। अगर कोई मान लीजिए आ, लोअर कास्ट की पार्टी है तो वो लोअर कास्ट के बंदों को खड़ा कर देती है, अपर कास्ट की पार्टी तो अपर कास्ट के बंदों को इलेक्शन में रखती है। तो ये तो करेक्ट है ना, पर हमें इनकरेक्ट चाहिए। तो कहता है ruling party and sitting MPs and MLAs frequently loss election in our country. हाँ ठीक है, बहुत बारी होता है कि जो रूलिंग पार्टी होती है एमपी एमएलए वो हार जाते हैं, ये भी सही है, पर मुझे इनकरेक्ट चाहिए। All parliamentary constituencies in countries have a clear majority of one single caste. ये बात सर गलत है। कहता है हमारे ऑल जितने भी हमारा कॉन्स्टिट्यूंसीज है इंडिया में, पूरे कंट्री में इंडिया में जितने भी कॉन्स्टिट्यूंसीज है, have a clear majority of one single party. क्या हमारे देश में कोई एक सिंगल कास्ट के लोग ही बंदे भरे पड़े हैं, वो भी मेजोरिटी के साथ, मतलब एक ही कास्ट के एमपी एमएलए भरे पड़े हैं? ऐसा नहीं है, ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है सर। पर मुझे गलत ही ढूंढना था, तो गलत ही ढूंढना था तो गलत ही मिल गई, तो C will be my answer, C will be my answer, C will be my answer, ठीक है।
कहता है no party win the vote in all, all the votes of caste. हाँ ये भी बात सही है, ये बात सही, पर मुझे गलत ढूंढना तो C will be the my answer. ठीक है सरकार, इस बात को पहले समझिए। उसने ये कहा कि हमारे देश में एक ही पार्टी की मेजोरिटी है एमपी एमएलए में, ऐसा नहीं है यार, तो इसीलिए ये गलत है, तो ये इसी की मुझे जरूरत ही गलत पूछा था। ठीक है सरकार, और ये सारी चीजें पॉसिबल है, 1 2 3। ठीक है, अगला सवाल देख लीजिए। कहता है, देखिए जरा इसमें ऐसे क्वेश्चन को बड़े ध्यान से, कहता है कि करेंसी, एक चीज पकड़िए, मैच करना, करेंसी देखिए आप medium of exchange for goods and services, हाँ यही आएगा, एक्सचेंज करने का मीडियम ही तो है करेंसी, मतलब बी का थर्ड, बी का थर्ड देखो बी का वन गलत हो गया, बी का थर्ड ये पॉसिबल है, बी का थर्ड ये भी पॉसिबल है, और यहाँ पे मैं इसको रख देता हूँ बी का थर्ड ये भी पॉसिबल है, मतलब ये तो गलत हुआ, तीन बच गए हैं। आगे आ जाते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट, देखो रेट ऑफ इंटरेस्ट कब लगता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट जब आप कहीं से उधार लेते हो तभी आपके ऊपर रेट ऑफ इंटरेस्ट लगाया जाता है। तो अब देख लो the rate of, the rate, the rate a bank और the other lender charge, charges to borrow its money और rate a bank pay its saver for keeping money on a bank. हाँ ये बात सही है कि अगर आप लेंड करोगे मनी तो वो बोरोवर से कुछ पैसा ले लेगा, और अगर आप बैंक में रख दोगे मनी को तो बैंक वाला आपको कुछ रेट ऑफ इंटरेस्ट दे देगा। तो सी का फोर्थ हो जाएगा, सी का फोर्थ का सर ये रहा सी का फोर्थ, ये भी सी का फोर्थ, ये सी का फर्स्ट, तो ये गलत हो गया। अब इन दोनों में से ढूंढना पड़ेगा। अब देख लेते हैं सरकार चेक क्या होता है। अब पेपर इंस्ट्रक्शंस, हाँ सर एक पेपर का इंस्ट्रक्शन ही तो होता है जिसपे ये कहा जाता है कि भाई इतना रुपया विड्रॉ कर दो। ए का सेकंड, ए का सेकंड यहाँ पे भी है, ए का सेकंड, ए का सेकंड यहाँ पे भी है, तो सर या तो ये या तो ये, दोनों में सर नहीं, ए का फर्स्ट दे रखा है तो गलत हो गया, ए का सेकंड होना चाहिए, तो ये रहा C will be the correct option. ठीक है सरकार, चेक क्या होता है, एक पेपर ही होता है जिस पेपर पे ये नाम वाम लिखा होता है और अमाउंट लिखा होता है कि भाई इस पर्सन को इतने आदमी, इस आदमी को इतने पैसे दे दो, तो ए विल बी द, मतलब ये C will be the correct option. ठीक है सरकार, अगला सवाल, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना इसमें, हल्का हल्का सा पढ़ के समझना है बस। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है जरा देख लीजिए। कहता है, uh, with, with British mills busy, uh, busy with war production to meet the needs of a army. आपको पता है ना जो ब्रिटिश की मिल्स हुआ करती थी वॉर में जितनी भी चीजों के लिए जरूरत होती उसकी प्रोडक्शन के लिए बिजी थी, अम, ठीक है, प्रोडक्शन नीड जो भी आर्मी को जरूरत होती थी उसके प्रोडक्शन के लिए ये मिल्स बहुत बिजी हुआ करती थी। तो यहाँ पे sir fill in the blanks है, blank import into India decline, किस चीज का इंपोर्ट इंडिया से डिक्लाइन हो गया था, ठीक है, किस चीज का, जब मान लीजिए कोई देश है, मान लीजिए कोई एक देश है वो किसी दूसरे देश को कोई सामान दे रहा है, लेकिन अगर उसी देश के अंदर उसी सामान की जरूरत हो जाए तो आगे वाले देश को अपना सामान बेचना देगा नहीं, ये बात तय थी। तो वैसे ही हो गया था जब ब्रिटिश मिल्स बिजी थी अपने ही देश के आर्मी के लिए वॉर की चीजें बनाने के लिए, तो इंडिया में वो वॉर की चीजें भेजना बंद कर देंगी, हाँ या ना। तो वही कहता किस चीज का इंपोर्ट डिक्लाइन हो गया इंडिया में, लंदन का नहीं, स्वीडन से नहीं, रशिया से नहीं डिक्लाइन हुआ था। आप पहले इस बात को समझ पाए हो क्या मैं ये क्या कह रहा हूं? ये कह रहा है ना कि किस शहर से, अब ये ये हो गया था। अब जरा इस बात को समझिए, पहले मेरी बात को दोबारा से एक बार ध्यान से देखिए, तो डिक्लाइन हो जाएगा। उसी तरीके से ये कह रहा है कि ये जो मिल्स हैं, ये जो ब्रिटिश की मिल्स हैं, ये कहाँ पे लगी हुई होंगी, कहाँ पे लगी हुई होंगी, जिसके कारण से इंडिया में इंपोर्ट जो हुआ होगा वो डिक्लाइन हो गया होगा। तो ऑब्वियस बात वो लंदन में नहीं थी, स्वीडन में भी नहीं थी, रशिया में भी थी, मैनचेस्टर में थी। कहाँ पे थी? मैनचेस्टर। मैनचेस्टर क्या होता है आप ध्यान से समझिए। मैनचेस्टर हम उस शहर, उस जगह के उस नाम को बोलते हैं जहां पे हमेशा प्रोडक्शन का काम हो, जहां पे हमेशा इंडस्ट्री का काम हो, उस जगह को हम मैनचेस्टर बोलते हैं। ठीक है सरकार। तो ये इस क्वेश्चन में भी उसने यही कहा है कि ऐसी कौन सी जगह थी जहां जब वो जगह आर्मी के लिए जो यूज की जरूरत थी उसके प्रोडक्शन में जब वो बिजी हो गई थी तो इंडिया में डिक्लाइन हो जाएगा उस चीज का इंपोर्ट। तो डिक्लाइन वहीं से होगा ना जहां से चीजें बनेंगी। जहां पे भी कोई भी प्रोडक्शन की चीजें बनती है उस शहर, उस जगह को हम मैनचेस्टर बोलते हैं। तो मैनचेस्टर से ही प्रोडक्शन हो रहा था, तो C will be the correct option. हाँ या ना। कहता है women in different part of the world organise and agitate for, कहता है जो वुमेन्स होती है अलग अलग शहरों में क्या करती हैं, ऑर्गेनाइज होती हैं और एजिटेशन, एजिटेट का मतलब होता है डिमांड करती हैं। तो किस चीज की डिमांड करती है और किस काम के लिए वो इकट्ठी होती है? टेक्निकल राइट्स के लिए? अरे नहीं। ऑफिशियल राइट्स के लिए नहीं, मोर प्रिविलेज के लिए नहीं। Always womens want always equal right, womens want always equal right. जितना पुरुष को हक है उतना महिला को भी है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिए, इक्वल राइट्स। अगला सवाल देखिए जरा, इसमें एक एक चीज को पकड़िए, जो आपको आता वो पकड़िए, बात खत्म कीजिए। कहता है a mineral which are not corrode by the water. हमेशा याद रखिए, आपको पता है जो औरतें हैं वो इयरिंग्स क्यों पहनती हैं, गोल्ड का नेकलेस क्यों पहनती हैं, औरतें गोल्ड में ये हाथ में पहनती हैं, गोल्ड क्यों पहनती हैं ये लोग गोल्ड का, उसके पीछे का सिर्फ यही कारण है। और किसी मेटल का क्यों नहीं पहनती औरतें? बिकॉज और किसी मेटल का पहनेंगे तो वो कोरोजन लग जाता है, क्योंकि वो रिएक्ट, रिएक्टिव होता है वाटर से और एयर से। गोल्ड एक ऐसा मेटल है जो वाटर और एयर से बहुत कम रिएक्टिव होता है, ना के बराबर रिएक्टिव होता है, इसीलिए महिलाएं गोल्ड पहनती हैं, याद रख लीजिए सर। तो बस आपको यही समझना है। तो कौन सा जो कोरोड नहीं होगा वो none other than sir gold ही है। तो अब देख लीजिए फर्स्ट का सेकंड, फर्स्ट का सेकंड, फर्स्ट का सेकंड, फर्स्ट का सेकंड, फर्स्ट का थर्ड, खल्लास हो गया। अब आगे देख लेते हैं।
ठीक है, इसका तो हो गया। अगला कहता है, एक चीज और आप ध्यान में रखिए जरा, highest solar power generation capacity state, और कहता है the leading copper producing state. अगला कहता है metallic mineral which is obtain from the veins. अगर देखिए सरकार, ये highest solar power generating capacity state जो है ना सर, वो है none other than Karnataka. Karnataka ही है जो सबसे ज्यादा सोलर कैपेसिटी को प्रोड्यूस करता है, ये याद रखिए। सोलर मतलब सोलर पैनल से जो बिजली बनती है वो कर्नाटका सबसे ज्यादा बनाता है, तो डी का थर्ड होगा। देखिए सरकार, यहाँ पे डी का थर्ड ये हो सकता है, पर ये, ये तो गलत ही है सर। यहाँ पे भी डी का थर्ड, यहाँ पे डी का फर्स्ट, ये भी गलत हो गया है। ठीक है सरकार, या तो ये आंसर है या तो ये आंसर है। अब देख लेते हैं लीडिंग, अगला कहता है देखिए लीडिंग कॉपर प्रोड्यूसिंग, उसने स्टेट का नाम पूछा है, तो अब स्टेट का नाम बचा एक तो मध्य प्रदेश है, एक तो जिंक है, तो जिंक तो कोई स्टेट हो नहीं सकता, मध्य प्रदेश ही होगा। तो कॉपर का प्रोडक्शन कौन करता है, मध्य प्रदेश करता है, मतलब थर्ड का ए, तो सी का ए देख ले। देखिए सर यहाँ पे सी का फोर्थ दिया है तो गलत हो गया, सी का ए यही हो जाएगा, तो B will be the correct option. हाँ या ना, हल्का सा दिमाग से चलेंगे चीजें हो जाएँगी, ज्यादा दिमाग लगाना नहीं। कर्नाटका क्या था, highest solar power producing state है। ठीक है सरकार, कहता है demonetisation was done with a motive of a controlling. आप मुझे ये बताइए कि जो डीमोनेटाइजेशन हुआ था उसके पीछे का कारण क्या था, क्यों हुआ था डीमोनेटाइजेशन, वजह क्या थी, कारण क्या था। ऑप्शंस मैं आपको खुद दूँगा आज। पहला ऑप्शन है increase in a price of a good, चीजों के महँगाई बढ़ गई थी इसलिए अपन लोगों ने डिमोनेटाइजेशन कर दिया, ना जी ना। इन्फ्लेशन, महँगाई बढ़ गई थी, या स्टैगफ्लेशन, ज्यादा दाम गिर गए थे इसकी वजह से, या एक जगह दाम रुक गए थे इसकी वजह से महँगाई बढ़ गई थी, चीजों के प्राइस बढ़ गए थे, नहीं, ये सब गलत है। The correct option is the corruption. हम लोगों ने डीमोनेटाइजेशन सिर्फ करप्शन को रोकने के लिए किया था। वी डिड द मोनेटाइजेशन, क्यों? ताकि करप्शन देश के अंदर रुक जाए। अक्सर लोग 2000 की नोट लेते थे और पकड़ा देते थे, और हमने उसकी नोट के कम कर दिया है। ठीक है, 2000 के नोट्स बंद इसलिए कर दी ताकि करप्शन रुक जाए। डीमोनेटाइजेशन रोकने का कारण सिर्फ यही करने का यही कारण था, टू स्टॉप द करप्शन, है ना सर। अगला सवाल, जब भी ऐसा क्वेश्चंस आते हैं आप एक बार सोच के देखिए, बहुत इजी, एक बार जल्दी से पढ़ लीजिए। हमेशा याद रखिए, जैसे मुझे देखा डेट ट्रैप, मैंने पढ़ा भी नहीं, कसम से बोल रहा हूँ, डेट ट्रैप मतलब लोन। जब भी आप कभी भी लोन लेते हो, जब भी आप कभी भी लोन लेते हो तो आप डेट ट्रैप में फंस जाओगे। लोन ना दो टाइप के होते हैं, एक गुड लोन एक बैड लोन, बट आपको मैं बाद में बताऊँगा गुड एंड बैड लोन क्या होते हैं। बैड लोन 99% लोग बैड लोन ले लेते हैं और डेट ट्रैप में फंस जाते हैं। डेट ट्रैप का मतलब यह है कि आप उस ब्याज के ऊपर इंटरेस्ट देते देते ही खत्म हो जाओगे। This is called debt trap. तो डेट ट्रैप हमेशा होता है लोन से रिलेटेड। तो बस देख लो, बी का थर्ड पार्ट, बी का सेकंड हमसे ना हो पाएगा, बी का फर्स्ट हमसे ना हो पाएगा, बी का थर्ड ये हो सकता है, बी का थर्ड ये भी हो सकता है, हाँ या ना। अगला कहता है an institution that meditate मेडिएट मतलब जो बीच में पड़ता हो, बिटवीन डिपॉजिटर्स एंड बोरोवर्स। और बस ये बात है, बैंक ही तो होता है जहाँ पे डिपॉजिट भी करते हैं और बोरो भी हो जाता है। दिस इज कॉल्ड बैंक, मतलब फर्स्ट का फोर्थ। देख लो फर्स्ट का फोर्थ यहाँ पे तो है, यहाँ पे फर्स्ट का फोर्थ होना चाहिए। देखिए सर यहाँ ये तो गलत है ना दोनों, या यहाँ पे देखिए फर्स्ट का फोर्थ, यहाँ पे फर्स्ट का वन, फर्स्ट का वन नहीं होता, फर्स्ट का फोर्थ होगा, तो B will be the correct option. आगे तो मैं पढ़ भी नहीं रहा हूँ। A mode through which a borrower will repay the loan और सेल्फ हेल्प ग्रुप, ठीक है सरकार। एक है सेल्फ हेल्प ग्रुप, क्या होता है सेल्फ हेल्प ग्रुप को हम बोलते हैं माइक्रो फाइनेंस, मतलब एक छोटी सी चीज जो फाइनेंस का काम करती है, लो-, लोगों को पैसा देने का काम करती है, उसे बोलते हैं सेल्फ हेल्प ग्रुप, ठीक है सरकार। और ये the mode of, the mode through which the borrower will repay the loan, उसे कहते हैं मोड ऑफ पेमेंट, उसे कहते हैं मोड ऑफ पेमेंट, मतलब कि जिसने भी पैसा लिया है वो किस जरिए, किस तरीके से आपको पैसा लौटाएगा, उसे कहते हैं मोड ऑफ पेमेंट, ठीक है सरकार। तो B will be the correct option. देखिए read the given data, find out which state is the least developed, least develop है based on a per capita income. हमेशा याद रखें पर कैपिटा इनकम का मतलब है कि किसी भी स्टेट का एक बंदा एक दिन में कितना कमाएगा। देखिए ना, कहता है based on a per capita income, ठीक है ना। पर, पर कैपिटा इनकम देखिए यहाँ पे इन्होंने एनुअली दे रखा है एक साल में, ठीक है सरकार। आप याद रखिए कि एक साल में एक बंदा, हम्म, कितना पैसा कमाता है उसे बोलते हैं per capita income per annum, ठीक है। तो एक साल में एक बंदा कितना क-, पैसा कमाता है, तो जिस स्टेट में एक साल में एक बंदा ज्यादा पैसा कमाएगा वो स्टेट अच्छा होगा, और जिस स्टेट में एक साल में एक बंदा कम पैसा कमाएगा वो गरीब होगा। तो बस यही बात है सरकार। जरा आप देखिए, कहता है हरियाणा में देखिए इतना पैसा कमाते हैं, केरला में इतना, बिहार में इतना। तो सबसे पुअर कंडीशन किसकी है? जो लीस्ट डेवलप है। जहां पे कम पैसे कमाएंगे वो लीस्ट डेवलप होगा ना सर। तो सबसे कम पैसा कहाँ पे कमाते हैं? बिहार में कमाते हैं। तो बिहार लीस्ट डेवलप स्टेट है, बिहार सबसे कम डेवलप स्टेट है अकॉर्डिंग टू द डेटा 2018 और 19। 2018 और 19 के अकॉर्डिंग बिहार सबसे लीस्ट डेवलप स्टेट है, याद रखिए। B will be the correct option. कहता है इंडस्ट्रियल, सर इंडस्ट्रियल होता, इंडस्ट्रियल क्या करता है? Associate with a different kind of industries. हाँ, इंडस्ट्रियल में, इंडस्ट्रियल एरिया में क्या अलग-अलग टाइप की इंडस्ट्री होती है। सेम तरीके से सर्विस, सर्विस हमेशा टर्सरी सेक्टर में आती है, याद रखिए। सर्विस क्या बोलता है? Service invade the production of a good है, involve in a production of a good नहीं, involve in a exploitation of a natural resources. अरे किसी का शोषण क्यों करेंगे सर्विस में? Service help in the production of a good, correct बात है सर। जो सर देखिए सर्विस है ना, तो सर्विस ही होगी। सर्विस क्या करती है? हेल्प करती है किसमें?
किसी माल को बनाने में हेल्प करती है। जो सर्विस होती है ना वो माल को बनाने में हेल्प करती है। मान लीजिए कहीं पे माल बन रहा है, अब आप उस माल को उस फैक्ट्री से किसी शहर में ले जा रहे हैं ट्रक चला के, तो आप सर्विस में मदद कर रहे हैं, तो यही होगा। सर्विस जो होता है वो गुड्स के प्रोडक्शन में मदद करता है, या उस फैक्ट्री में आप काम कर रहे हैं किसी चीज में तो भी हो सकता है। ठीक है sir, B will be the correct option. अगला सवाल कहता है find the odd one out from the given option. Sir odd one out find out करना है, देख लीजिए। कहता है fair price shop. Sir fair price shop पता है क्या होती है? उसे बोलते हैं बीपीएल। जो लोग भी हमारे देश में बीपीएल है, बिलो पॉवर्टी लाइन में है, जो लोग गरीब हैं, उनको सरकार फ्री में राशन या कुछ पैसों में राशन देती है। उस, उस जिस दुकान से सरकार उन्हें राशन देती है उन गरीबों को, उसे ही हम, उस दुकान को हम कहते हैं फेयर प्राइस शॉप। ठीक है, याद रख लीजिए। अगला है हेल्थ एजुकेशन। हेल्थ एजुकेशन भी प्रोवाइड करते हो, सेफ ड्रिंकिंग वाटर भी सरकार का ही काम है कि प्रोवाइड करे सरकार। तो देखता है प्रॉफिट ड्रिवन, मतलब प्रॉफिट बनाना है, हाई रेट, ओ भाई साहब कोई प्रॉफिट बना रहा और हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रहा और इंडिविजुअल ऑनर है। देखिए ये, ये तीनों चीज सरकारी हैं, ऊपर वाली तीनों चीज सरकारी हैं, और ये, ये तीनों चीज मुझे लग रहा है कि, अ, थोड़ा प्राइवेट ट्रैक पे जा रही हैं। अगला है रीजनेबल कॉस्ट, टैक्स और हैवी स्पेंडिंग। ठीक है, ये कॉस्ट और टैक्स की बात हो रही है, सरकार से रिलेटेड है। रोड, ब्रिज और रेलवे, ये भी सरकार से रिलेटेड है। तो देखिए ये भी सरकार से रिलेटेड, ये भी सरकार से रिलेटेड, ये वाला बंदा है ना जो अलग चल रहा है, तो B will be the different option. B बोले तो मतलब बी मतलब ये है ना सेकंड, सेकंड किसमें आता है, डी में आता है, तो ये second option will be the correct, D will be the correct option. ठीक है, क्योंकि प्रॉफिट ड्रिवन है, प्राइवेट कंपनीज हो सकती है, हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट जो बोरोवर्स होते हैं वही हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट लेते हैं, और इंडिविजुअल ओनर है, मान लीजिए किसी की कोई फैक्ट्री है उसका है, तो यही सबसे डिफरेंट, बाकी ये तीनों गवर्नमेंट की चीजें लग रही हैं। ठीक है सरकार, तो D will be the correct option, याद रखिए। अगला है, अब इसमें जरा पढ़िए, ये सब पंचायत उन्होंने दे दी है। कहता है Avinash went to the stationery shop and buy a book and pen. He brought 5 books and 2 pens amounting ten rupee, hundred rupees in total. ठीक है, दुकान पे गया, उसने 5 किताब खरीदी, 2 पेन खरीदी, 100 रुपया उसका हो गया total. Avinash hundred rupees hundred note to the shop, और उसने दुकानदार को 100 रुपया दिया। But shopkeeper refund, but shopkeeper refuse to accept the payment. उसने 100 रुपए का नोट दिया दुकानदार को, भाई 100 रुपए ले लो, 100 रुपए का मैंने माल खरीदा है, पर दुकानदार ने उसको लेने से मना कर दिया। Avinash told the shopkeeper that he cannot refuse the payment made by him. तो अविनाश से कहा देखो तुम ये 100 रुपए को लेने से मना नहीं कर सकते, तुम ये नहीं बोल सकते कि ये पैसा नहीं चलेगा या वैसा कुछ। After, after reading the above case study why one cannot refuse a payment made in a rupee, Indian rupees. कहता है इसको पढ़ने के बाद आप हमें ये बताइए कि कभी भी कोई भी, आपको पता है ये कानून है कि हमारे देश में कोई भी इंडियन रुपीस लेने से मना नहीं कर सकता। अगर मना कर दिया ना उसके खिलाफ कार्रवाई होगी, आप कंप्लेन कर दीजिए। किसी में भी इतनी औकात नहीं है कि बोल दे भाई साहब ये पैसा नहीं चलेगा, ये नहीं लूंगा, जबकि वो पैसा चल रहा हो और फिर भी मना कर दे कि नहीं लूंगा, नहीं चल रहा, मना नहीं कर सकता वो। आजकल बहुत लोग बोलते हैं एक रुपए का ये नहीं चलता, वो नहीं चलता, चलता है। ठीक है सर, आप कंप्लेन कीजिए। इन सब पढ़ने के बाद हमें क्या पता चलता है, आइए देखते हैं। The law legalised the use of rupees as a medium of store, store of value. नहीं सर, एक लॉ बनेगा जो, जो रुपीस को यूज करने, मीडियम ऑफ अ यूज होगा हमारा मनी, वो स्टोर ऑफ अ वैल्यू होगा। नहीं sir, store of a value नहीं होता, वो मीडियम ऑफ एक्सचेंज होता है। ठीक है सरकार। The legalised use of rupees as a medium of credit arrangement, नहीं sir. The legalised the rupees as a medium of barter exchange नहीं है सर ये rupees. The law legalise that use of rupees as a medium of payment, हमेशा याद रखिए यार, एक हमारे देश में एक लॉ है, यहाँ पे देखिए लॉ लीगलाइज्ड का मतलब है हमारे देश में एक ऐसा लॉ है कि इंडियन रुपीस को आप रुपए को मीडियम ऑफ पेमेंट समझोगे, मीडियम ऑफ एक्सचेंज समझोगे। तो एक लॉ बना है, उसी को इसने कहा लॉ लीगलाइज करता है कि जो रुपीस है वो मीडियम ऑफ पेमेंट है, वैल्यू ऑफ स्टोर नहीं है, क्रेडिट नहीं है, बार्टर सिस्टम का एक्सचेंज नहीं है। D will be the correct option, हाँ या ना? ठीक है सर, ये रहा। अगला है, कहता है, कहता है कि इसमें से आपको करेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करने हैं। कहता है पूना पैक्ट ऑफ सितंबर 1932, कहता है कि पूना पैक्ट हुआ था। ठीक है सरकार, तो पूना पैक्ट आप समझिए जरा, आपको पता है ना एक बारी गांधी जी और अंबेडकर जी में मतलब कि पूना पैक्ट को लेके ये बात हुई थी, और अंबेडकर जी ये कह रहे थे कि जो एस सी एस टी लोग हैं उनको भी आप रिजर्वेशन दो, वरना उनको लोग पीछे छोड़ देंगे, उनको समाज के साथ मिक्स नहीं करेंगे, क्योंकि आपको पता है पहले के टाइम पे उनके साथ कितना भेदभाव होता था, उनकी परछाई नहीं छूते थे, उन लोगों को लोग नहीं छूते थे, ये सारी दिक्कतें थी पहले के टाइम पे, है ना। तो ग-, अंबेडकर जी गांधी जी से यही कह रहे थे कि भाई उनको भी उनका जो, उम, फिक्स करो उनको कि किसी हर जगह उनको रिजर्वेशन देने की बात चल रही थी। हर जगह एल-, रिजर्वेशन का मतलब है इलेक्टोरल में कि जहां कहीं भी इलेक्शन होगा इतने बंदे एससी के ही होंगे। तो वहां पे बट वहां पे कुछ डिफरेंसेस हो गए थे गांधी जी और अंबेडकर जी के बीच में, तो इसीलिए गांधी जी ने आमरण अनशन शुरू कर दिया था। और फिर जब गांधी जी और, अ, अंबेडकर जी में बात सुलह हो गई, बात मिल गई और दोनों ने एक दूसरे की बात मान ली, तो वो जगह थी पूना, इसीलिए हम उसे बोलते हैं पूना पैक्ट की पूना में इन दोनों की सुलह हो गई थी, इसीलिए हम इसे बोलते हैं पूना पैक्ट। कहाँ पे हुआ था? पूना में हुआ था। कब हुआ था? 1932 में हुआ था। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। तो कहता है इसमें पूना पैक्ट का आपको मेन फीचर बताना है। इसका मेन फीचर क्या है सर? इसका एक ही मेन फीचर था, reserve seat for depress classes, मतलब जो एस सी एस टी लोग हैं उनके लिए आप सीट को रिजर्व करेंगे in a provincial and central legislative council, जितने भी चाहे वो स्टेट के हो लेजिस्लेटिव काउंसिल या सेंट्रल के हो, सेंट्रल के हो या स्टेट हो, दोनों में एस सी एस टी के लिए सीटें रिजर्व होंगी। ये बात हुई थी पूना पैक्ट की, यही मेन बात थी पूना पैक्ट में और यही बात सही है। Only A will be the correct option. ठीक है, तो पूना पैक्ट में ये नहीं हुआ था कि हम डिप्रेस क्लास को, अ, हरिजन नहीं करेंगे या कहेंगे, ये बात नहीं थी। पूना पैक्ट में सिर्फ ये बात हुई थी कि चाहे स्टेट गवर्नमेंट हो या सेंट्रल गवर्नमेंट लेवल पे भी हम एस सी एस टी के लिए सीटें रिजर्व करेंगे, ये याद रखिए पूना पैक्ट। ठीक है, A will be the correct option. अगला कहता है which party believes in Marxist, कहता है एक Marxist, mark, Marxism, Lenin and secularism. कौन सी ऐसी पार्टी है जो ये मा-, मार्क, मार्क्स को तो आप जानते ही होंगे, लेनिन को भी आप जानते होंगे। तो सेकुलरिज्म का मतलब होता है एक ऐसी कंट्री जहां पे सारे धर्म बराबर हों, तो ये दोनों नाम है सर, ठीक है। और सेकुलरिज्म तो जहां पे स-, कोई सारे धर्म बराबर हो, एंड डेमोक्रेसी। ऐसी कौन सी पार्टी है जो Marxist, Lenin, secularism and democracy में बिलो-, बिलीव करती है? तो भारतीय जनता पार्टी, अरे नहीं यार, कांग्रेस, ना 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 नहीं। अगला नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी नहीं, the correct name of the party जा कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया एक ऐसी पार्टी है जो इन तीनों चीजों में बिलीव करती है, communist party of India, this is called CPI। ठीक है सरकार, दीज आर द 20 क्वेश्चंस आपने देख लिया है और समझ भी लिया होगा। फिर हम मिलेंगे अगली वीडियो में। अगर आप चाहें तो इसे शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं, अपने दोस्तों को भी बता सकते हैं। मुझे खुशी होगी अगर आप यहाँ तक वीडियो को देख रहे हैं या अपने दोस्तों को शेयर करें। ठीक है सर, मिलते हैं अगले वीडियो में। तसल्ली से रहिए, बिल्कुल स्ट्रेस में मत लीजिए, जितना पॉसिबल हो सकते खुश रह के पढ़िए, बिकॉज जितना आप खुश रहेंगे उतनी चीजें आसान हो जाएंगी जिंदगी में। ठीक है सर, बिकॉज तुम जो आए जिंदगी में बात बन गई। मिलते हैं सर अगले वीडियो में।